हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग का मैच नंबर चौदह, जो कि यहाँ से खेला जाएगा पारल और ईस्टर्न कैप के बीच में। तो ऐसे में दोनों टीमों की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, खिलाड़ी क्या कुछ रिकॉर्ड रखते हैं, वीडियो में हम लोग फुल डिस्कस किया जाएगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज अगर आप लोग telegram के चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ आ जाना, नहीं तो आप लोग बहुत कुछ मिस कर सकते हो। तो जुड़ने के लिए वीडियो के comment बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में जाना, आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा, लिंक के थ्रू यहाँ पे आ सकते हो। बाकी लिंक वर्क ना करे तो क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना भी लिख करके सर्च करके आ सकते हो। और देखो चार नवंबर छः जून का यहाँ पे आप लोगों को पिंड मैसेज देखने को मिलेगा, तो एक बार प्लीज़ चेक कर लेना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है। तो मैं नहीं चाहूँगा आप किसी गलत चैनल पर जाओ, तो होप आप लोग सही चैनल पर आ जाओगे। चलिए दोस्तों यहाँ से हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ से उन्नीस जनवरी मतलब आज ही के दिन नौ बजे रात को आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा। और मालूम है आप लोगों को U I T twenty league भी चल रही है, जिसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी पब्लिक कर दी है। तो आज दो बहुत अच्छे मुकाबले खेले जाएंगे, तो आप लोग दोनों वीडियो देख लेना। बाकी telegram पर रहना, आप लोगों को फाइनल टीम वहाँ पे प्रोवाइड करा दी जाएगी। और खेला कहाँ पे जाएगा? बॉलैंड पार्क पारल के ग्राउंड पे खेला जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैंने पिच रिपोर्ट नहीं लिखा है, क्योंकि यहाँ पे जैसा पिच बताया जा रहा है वहाँ पे ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा है, तो पिच रिपोर्ट गलत हो जा रहा है। तो आफ्टर टॉस जो कि पिच रिपोर्ट आएगा वहीं पर से मैं देखकर बता दूंगा कि आप लोगों को पिच क्या कुछ बिहेव कर रही है। टी ट्वेंटी डोमेस्टिक थोड़ा सा अंदाजा लग जाएगा, छब्बीस मुकाबले खेले गए, बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने भी तेरह, चेज करने वाली टीम ने भी तेरह मुकाबले को वोन किया है। तो ये भी ज़्यादा कोई मैटर नहीं करता है कि आप फर्स्ट बैट करते हो या फर्स्ट बॉल करते हो, अगर आप अच्छा खेलोगे तो यहाँ पे जीतने वाले हो। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ मान के चल सकते हो। हाईएस्ट स्कोर जोजी स्टार्स दो सौ नौ रन दो विकेट के नुकसान पे। लोवेस्ट कैपटाउन ब्लिज चौरासी रन बना के पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न पे नजर डालते हैं, एक सौ पचास के अंदर ग्यारह बार, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में पांच बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में छह बार, बाकी एक सौ नब्बे से भी ज़्यादा यहाँ पे तीन बार स्कोरिंग हुई है। जो कि सबसे ज़्यादा बार स्कोरिंग हुई है वो तो खैर एक सौ पचास के अंदर ही हुई है, लेकिन पिछला मुकाबला एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में स्कोरिंग हुई थी। और जहां तक एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर का ख्याल है तो वो एक सौ साठ है। तो फिलहाल तो देखो हम लोग एक सौ साठ, एक सौ सत्तर मान के चल सकते हैं। अगर टीम अच्छे से खेलेगी तो आप लोगों को इतना बनते हुए दिख सकता है, इतना तो एवरेज बनना ही चाहिए यार टी ट्वेंटी के लिहाज से। एक सौ बीस गेंदों में अगर आप एक सौ साठ सत्तर नहीं बनाते हो तो फिर क्या मतलब है। बात करते हैं यहाँ से ई एस सी की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली है विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ। तो देखो एडम रोसिंगटन के साथ आप लोगों को जॉनथन स्मट्स ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। रोसिंगटन कोई बहुत बड़ा नाम वाम भी नहीं है, विकेट कीपर खिलाड़ी हैं और परफॉर्मेंस भी अभी तक कुछ खासा दिए नहीं है। जॉनथन स्मट्स देखो स्टार्टिंग के दो मुकाबले में इन्होंने परफॉर्मेंस अच्छा दिया। पहले मुकाबले में तो ड्रीम टीम में भी शामिल थे, दूसरे मुकाबले में इनको अट्ठाईस रनों का स्कोर मिला था लेकिन बड़े में कन्वर्ट नहीं कर पाए। अब पिछले दो मुकाबले से ये फ्लॉप गए हैं, प्लस इन्होंने बॉलिंग भी नहीं की है। तो क्या आज के मुकाबले में टीम में रखने लायक चॉइस है कि नहीं, हम लोग आगे चला जाएगा, डिस्कस किया जाएगा। बाकी सरली इरवे का भी वही कहना चाहूंगा, एक मुकाबला इकतालीस रनों वाला छोड़ दिया जाए तो इनका भी कोई खासा परफॉर्मेंस आया नहीं है। बाकी एडम मार्करम, ये एक अच्छे खिलाड़ी हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, बारह रनों के स्कोर के साथ साथ बॉलिंग से इनको एक विकेट भी मिला था। बाकी जॉर्डन कॉक्स एक बहुत ही हार्ड हिटर बैट्समैन है, लेकिन अभी तक कुछ खासा कर नहीं पाए, तो देखना पड़ेगा ये खेलेंगे या फिर चेंज होने वाला है। ट्रिस्टन स्टब्स अट्ठाईस रनों के स्कोर किए, एक हार्ड हिटर बैट्समैन है, खैर बैटिंग क्रम नीचे है। मुझको लगता है ना यहाँ से इरवे या फिर जॉर्डन कॉक्स, इरवे को आई थिंक नीचे करके ट्रिस्टन स्टब्स को टू डाउन तक खिलाया जा सकता है और एडम मार्करम खुद यहाँ पे वन डाउन खेलने आ सकते हैं, तो ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है। बाकी मार्को जानसन पिछले मुकाबले में लाजवाब इन्होंने परफॉर्मेंस दिया था, जितनी तारीफ की जाए कम है। छाछठ रनों के स्कोर के साथ साथ बॉलिंग भी की थी, खैर विकेट नहीं मिला था, लेकिन छाछठ रन जिसमें से इन्होंने ना ट्वेंटी प्लस रन तो राशिद खान के एक ओवर में बनाए थे, तो आप लोग इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो क्या गजब की हिटिंग कर रहे थे। राशिद खान जैसे बॉलर्स को मारना आसान काम बिल्कुल नहीं होता है। सिसांडा मंगाला एक विकेट इनको मिला था, अभी तक ऐसा कोई मुकाबला नहीं गया जहाँ पर ये विकेटलेस गए हों। बाकी पिछले मुकाबले में ब्रैडन केस खेले थे, आए किसके प्लेस पे थे तो जेम्स फुलर बाहर चले गए थे, जेम्स फुलर ने कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं किया था। बाकी ब्रैडन केस ने भी कुछ खासा नहीं किया, खैर विकेट नहीं निकाल पाए थे पिछले मुकाबले में। रिलोफ वंडर मर्वे ये एक बॉलिंग ऑलराउंडर टाइप के खिलाड़ी हैं, पिछले मुकाबले में इन्होंने दो विकेट निकाला था और आई थिंक थोड़ा सा बैटिंग अगर इनको ऊपर भेजा जाए तो ये बैटिंग से भी अच्छी खासी हिटिंग कर सकते हैं। बाकी ओटनील बैटमैन अभी तक लाजवाब परफॉर्मेंस इन्होंने दिया हुआ है और पिछले मुकाबले में भी दो विकेट निकाले और अभी तक बहुत अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है, जितनी तारीफ की जाए इनकी कम है। देखो इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर की बात की जाए तो मार्को जॉनसन, सिसाद मंगाला ओपनिंग में, डेथ में ओटिनाल बाटमैन, मार्को जॉनसन और सिसाद मंगाला का नाम मान के आप लोग चल सकते हो। बाकी जो कि खिलाड़ी बेंच पे गए हैं आप लोग यहाँ से रिसेंट का स्कोर उनका देख लेना। अब देखो बॉलर्स जो कि आप लोगों को इनके तरफ से अच्छी खासी ओवर करते हुए दिख सकते हैं तो मार्को जॉनसन, मंगाला, बैटमैन और यहाँ से आप लोग मंडा रिलोफ वंडर मरवे का नाम मान सकते हो। बाकी ब्रॉडन केस और आप लोगों को एडम मार्करम ओवर डिवाइड करेंगे और कभी एडम मार्करम ओवर करते हैं तो कभी जॉनथन स्मट्स ओवर करते हैं, तो ये टोटली लक के ऊपर डिपेंड करने वाला है कि कौन ओवर करेगा। बात करते हैं पैरल की, क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ। तो देखो दोस्तों इनके तरफ से ना जॉस बटलर, इनके साथ जैसन रॉय, दोनों ही इंग्लैंड के विस्फोटक खिलाड़ी हैं, ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे। जहां पे बटलर ने तो अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया हुआ है, लेकिन रॉय टोटली फ्लॉप है। अगर तैंतीस रनों का या ये यहां से एक स्कोरिंग छोड़ दिया जाए तो बिल्कुल ही फ्लॉप के कैटेगरी में आप लोग इनको गिन सकते हो। लेकिन हार्ड हिटर बैट्समैन है तो देखा जाएगा क्या टीम में जगह बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं। बाकी विहान लुम्बे देखो संतावन रनों का स्कोर किए थे, बॉलिंग से खैर विकेट नहीं मिला था, लेकिन अच्छी बात यह है कि ये बतौर छठे विकल्प के तौर पे खेल रहे हैं और पिछले दो मुकाबले से बॉलिंग कर रहे हैं। तो अगर अगेन छठे विकल्प के तौर पे खेलने वाले हैं एज अ बॉलर तो सीवीसी के भी प्रमुख दावेदार रहने वाले, मैं आफ्टर टॉस आप लोगों को बता दूंगा, बिकॉज बैटिंग क्रम इनका अच्छे जगह पे है। वहीं डेन विलास बारह रनों के स्कोर किए थे और उससे पहले देखो एक चौवालीस रनों का स्कोर ये किया था, अभी तक कुछ खासा नहीं कर पाए। बाकी डेविड मिलर ये एक अच्छे खिलाड़ी है, मुझको लगता है विलास को नीचे भेजकर इनको खुद ऊपर आना चाहिए, जहां पे इन्होंने 28 का पिछले मुकाबले में स्कोर किया था। बाकी अगर ऊपर आएंगे तो बेस्ट रहने वाले हैं। बाकी देखो इयोन मॉर्गन ने भी कुछ खासा नहीं कर पाए थे, दो का स्कोर किए थे, चौंसठ का इन्होंने उससे पहले किया था जब टॉप ऑर्डर फ्लॉप हुआ था। तो बाकी फार्को एडम्स, इनको पिछले दो मुकाबले से कोई भी विकेट नहीं मिला है। बोर्जन फॉर्चून ने पिछले मुकाबले में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था, तीन विकेट अगेन निकाले, इस टूर्नामेंट में दो बार हुआ है, यहाँ पे तीन विकेट इन्होंने निकाला हो। इवान जोन्स पिछले मुकाबले में चार विकेट इनको मिला था, अभी तक इनका बहुत ही लाजवाब काबिल तारीफ परफॉर्मेंस चल रहा है। और लुंगी एंगेडी को कोई विकेट नहीं मिला था, वहीं से देखो तबरेज़ शम्सी को एक विकेट मिला था, जो कि यहाँ से इमरान मैंकेक के जगह पे खेले थे। इनके तरफ से ओपन डेथ बॉलर तो लुंगी एंगेडी, बॉर्जन फॉर्चून ओपनिंग में, डेथ में जोन्स, लुंगी एंगेडी, फा, फार्को एडम्स को आप लोग मान के चल सकते हो। बाकी देखो बॉलर्स इनके तरफ से जो कि आप लोगों को अच्छी खासी ओवर कर सकते हैं, तो इवान जोन्स, लुंगी एंगेडी और बॉर्जन फॉर्चून, बाकी तबरेज़ शम्सी का नाम मान के चल सकते हो। और फरिस्को एडम्स आप लोगों को ओवर डिवाइड करते हैं, तो वही ओवर आप लोगों को थोड़ा सा विहान लुम्बे डालते हुए दिख सकते हैं। बाकी ईस्टर्न केप्स के यहाँ से ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है। तो मुझको लगता है ना जॉर्डन कॉक्स को बाहर भेज के थोड़ा सा टॉम एबल को जगह देना चाहिए, जिनका बत्तीस का एवरेज है और ये पहला मुकाबला खेले भी थे। जी हाँ खेले थे, चालीस का स्कोर भी इन्होंने किया था, फिर भी टीम ने इनको बाहर भेज दिया। तो अगर जॉर्डन कॉक्स को बाहर भेज के टॉम एबल को खिलाया जाए तो अच्छा रहने वाला है, क्योंकि दोनों ही सेम नेचर के खिलाड़ी हैं। बाकी और भी जितने खिलाड़ी हैं सबका यहाँ से रिकॉर्ड वगैरह लिखा हुआ है, आप चाहो तो देख सकते हो। कॉक्स का अच्छा रिकॉर्ड है, तीस का एवरेज है, लेकिन कुछ खासा जब परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं तो फिर क्या मतलब इनको खिलाने से, थोड़ा सा बाहर भेजिए, किसी और खिलाड़ी को भी मौका दीजिए। और देख लेना आप लोग यहाँ से देखते चलना, स्क्रीनशॉट लेते रहना, आप लोग काम आ जाएगा। बाकी देखो यहाँ से बात करते हैं पैरल के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड, आप लोग इनके तरफ से भी इनके ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड वगैरह देख के यहाँ से चल सकते हो, ठीक है। बाकी न्यू लीग है तो ज़्यादा और कोई लीग मतलब यहाँ पे रिकॉर्ड अवेलेबल है नहीं, तो आप लोग ओवरऑल रिकॉर्ड देख लो। और रिसेंट में मैंने बता ही दिया खिलाड़ी क्या कुछ करके आ रहे हैं। बाकी चलते हैं हम लोग ड्रीम इलेवन पे, वहाँ पे चल के डिस्कस करते हैं। देखो दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन में, तो यहाँ पे ज़्यादा देखो ऑप्शन तो वैसे बहुत सारे हैं, लेकिन ज़्यादा सोचना नहीं है स्मॉल लीग में तो जॉस बटलर को ही टीम में उठाना है। विलास चाहो तो जीएल में ले लेना, टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो तो बैटिंग आ सकती है तो अच्छी खासी कुछ योगदान दे सकते हैं। जॉर्डन कॉक्स टोटली अभी तक फ्लॉप है तो हो सकता है आज के मुकाबले में ये बाहर भी जाए। बाकी रोसिंगटन का भी कुछ परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, तो स्मॉल लीग में तो जॉस बटलर ही जगह बना रहे हैं। इन तीनों को आप लोग ग्रैंड लीग लॉजिक वाइज ले सकते हो, अगर कोई मिडिल ऑर्डर में खेल रहा है तो टॉप ऑर्डर ड्रॉप करके ले सकते हो, ठीक है। बाकी देखो बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से, तो Aiden Markram, David Miller, Tristan Stubbs को मैंने टीम में ट्राई किया। मॉर्गन के बैटिंग के कम आसार लगते हैं और आती भी है बैटिंग तो बहुत कम गेंद खेलने को मिलती है और जनरली ये बहुत बड़ा स्कोर करते नहीं है बार बार, ठीक है। दस में से कोई एक दो ही मुकाबला होगा जबकि अच्छा खासा स्कोर करेंगे और इस सीजन एक कर चुके हैं तो अब लगता है चार पांच मैच की इनकी छुट्टी हो चुकी है। बाकी रोय जरूर ट्राई करना भाई, बहुत ही विस्फोटक किस्म के ये खिलाड़ी हैं, बहुत ही लाजवाब खिलाड़ी हैं। अब कुछ दिनों में देखो पीएसएल भी स्टार्ट होने वाला है तो वहां भी जाएंगे और वहां भी इनका नाम चलता है।
तो आप चाहो तो ले सकते हो, ठीक है। बाकी इरवे वगैरह कुछ परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं, टॉम एबल ये एक अच्छा ऑप्शन रहने वाले हैं अगर खेलेंगे तो। तो ऑलराउंडर सेक्शन से मार्को जॉनसन बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। इवान जोन्स अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। बाकी विहान लुम्बे ये छठे विकल्प के तौर से खेलने वाले हैं पैरल की तरफ से, तो ये एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी लग रहे हैं जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देने वाले हैं। देखो ऑप्शन की बात की जाए तो जॉनथन स्मट्स का भी ऑप्शन है ईस्टर्न कैप की तरफ से, लेकिन इनका पिछले दो मुकाबले से बॉलिंग इन्होंने की नहीं है, लेकिन हाँ बैटिंग क्रम अच्छा रहने वाला है। तो अगर आप लोगों को लगता है कि बैटिंग से हावी हो सकते हैं और अगर गलती से भी एक ओवर फेंक देते हैं, एक विकेट निकाल लेते हैं, बैटिंग से तीस चालीस कर देते हैं, तो ये आप लोगों के लिए एक डिफरेंशियल साबित हो सकते हैं। बाकी फार्को एडम्स वगैरह टीम में मेरे जगह नहीं बना पा रहे हैं। तो आते हैं बॉलिंग सेक्शन, एस मंगाला ओ बैटमैन, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस बैटमैन ने अभी तक दिया। लुंगी एंगिडी, इनको तो एक्सपीरियंस के बेस पर रखना ही पड़ेगा। अब कोई भी टीम फर्स्ट बॉल करे ये खिलाड़ी टीम में जगह बना लेंगे। बाकी बॉर्जून फॉर्चून ये एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। तबरेज शम्सी को ऑप्शन है, अगर ये सेकंड बॉलिंग करना है तो आप तब चाहो तो आप इनको ले सकते हो। बाकी ईस्टर्न कैप के तरफ से रिलफ वंडर मरवे कभी भी गुच्छे में विकेट निकाल सकते हैं, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। और ये बैटिंग आने पे हिटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। तो फिलहाल तो कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहां पे बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो देखो कैप्टन मेरे जॉस बटलर रहने वाले हैं, वाइस कैप्टन के तौर पे यहाँ से मैं मार्को जानसन के साथ जा रहा हूँ। आप चाहो तो एडम मार्करम को भी अपना सीवीसी बना के चल सकते हो। ये देखो ओपनिंग आएंगे प्लस आप लोगों को विकेट कीपरिंग देने वाले हैं, ये आप लोगों को टू डाउन के साथ आप लोगों को एक से दो ओवर देने वाले हैं, ठीक है, तो आप बना सकते हो। तो फिलहाल तो कुछ इस प्रकार की टीम है, देख लो captain Buttler, vice captain Marco Jansen और कुछ ये खिलाड़ी टीम में रहने वाले हैं। बाकी आफ्टर टॉस क्या कुछ फाइनल डिसीजन होता है जो आप लोगों को telegram पे मालूम चलेगा, तो आ जाना, वीडियो के comment बॉक्स डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। सेकंड चैनल है भाई, सब्सक्राइबर घट बढ़ भी सकते हैं आते आते, तो एक बार चेक कर लेना सही जगह पाए हो कि नहीं। तो पिंड मैसेज चार नवंबर छः जून का होगा, बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है। बाकी वीडियो अच्छी लगी लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ये सब कर लेना। अब देखो कुछ दिनों में आईपीएल भी स्टार्ट होने वाला है, नेक्स्ट मंथ से पीएसएल भी स्टार्ट होने वाला है और, और बहुत अच्छी लीग एक T twenty women's world cup भी स्टार्ट होने वाला है, तो सब कुछ कवर होगा। तो इसीलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।